नमस्कार, आप देख रहे हैं janbhawanatimes. मैं हूं अंकिता। हाल ही में बॉलीवुड के सुपरस्टार अक्षय कुमार को अपने फैंस से माफी मांगनी पड़ी है। अक्षय कुमार के फैंस बुरी तरह से उनकी आलोचना कर रहे थे, लेकिन इसके पीछे की वजह क्या थी? दरअसल फैंस ने अक्षय कुमार को तंबाकू ब्रांड के एक एड में देखा और वो उनसे बेहद नाराज हो गए। इसके बाद फैंस ने अक्षय कुमार को जमकर ट्रोल किया। फैंस के गुस्से को देख अक्षय कुमार ने एक बड़ा फैसला लिया है, जिसके बारे में उन्होंने सोशल मीडिया के जरिए बताया। अक्षय कुमार का कहना है कि उन्हें बिल्कुल भी अंदाजा नहीं था कि एक तंबाकू ब्रांड के एड से जुड़ने पर लोगों का इस तरह गुस्सा निकलेगा। अक्षय ने इसके लिए अपने फैंस से माफी भी मांगी और एड से बैकआउट भी कर गए। अक्षय कुमार ने अपने फैंस के लिए एक नोट लिखकर कहा है कि इस एड को करने के लिए उन्हें जो भी फीस ऑफर हुई थी उसे वो कुछ अच्छे काम के लिए डोनेट करने का फैसला वो कर रहे हैं। अक्षय ने अपने Instagram अकाउंट पर एक स्टेटमेंट शेयर कर लिखा कि मेरे प्यारे फैंस और शुभ चिंतकों, मैं आप सबसे माफ़ी मांगना चाहता हूं, मुझे माफ़ कर दें। पिछले कुछ दिनों से आपका जो रिएक्शन देखने को मिल रहा है उसने मुझे बहुत प्रभावित किया है। मैंने आज तक ना तो तंबाकू का सेवन किया है, ना ही इसका एंडोर्स किया है और ना ही कभी करूंगा। मेरे विमल इलायची के साथ जुड़ने के बाद आपका जो रिएक्शन आया उसकी मैं इज्जत करता हूं। आपको बता दें कि एड में अक्षय कुमार ने अजय देवगन और शाहरुख खान के साथ विमल इलायची के एड को शेयर किया है। इसमें तीनों एक साथ नजर आए हैं। इस एड को लेकर अजय और शाहरुख खान के फैंस पहले से ही उनसे बेहद नाराज हैं, लेकिन जब फैंस ने अक्षय कुमार को भी उस एड में देखा तो लोगों का गुस्सा सातवें आसमान पर फूट पड़ा। अक्षय कुमार अक्सर ये कहते हैं कि वो ना ही शराब पीते हैं और ना ही सिगरेट। ऐसे में फैंस नाराज थे कि एक हीरो ऐसी चीज़ों को कैसे प्रमोट कर सकता है जो इतनी नुकसानदायक है। तो कहीं ना कहीं दर्शकों की, फैंस की नाराज़गी की वजह से अक्षय कुमार ने बैकआउट किया है, वो पीछे हट गए हैं और उन्हें अपने फैंस से माफ़ी भी मांगनी पड़ी है। इस पर आपकी क्या राय है, ज़रूर हमें कमेंट करके बताइए। जुड़े रहिए janbhawanatimes के साथ। नमस्कार।